हेलो बच्चों, says any point on perpendicular bisector of a line segment joining two points is dash from the two points। ठीक है बच्चों, सो यहाँ पे हमने एक लाइन बनाई। सबसे पहले ये हमारा लाइन हो गई ए बी। ठीक है बच्चों, ये पॉइंट हो गया हमारा ए, ये पॉइंट हो गया हमारा बी। अब यहाँ से हमने क्या किया कि ए बी का perpendicular bisector बनाया। ठीक है बच्चों, सो ये हमारा क्या है, ए बी का perpendicular bisector है। ठीक है बच्चों, अब हमारा इस क्वेश्चन को करने के लिए हम क्या करते हैं की कंसेप्ट, और की कंसेप्ट के अंदर हम क्या देखेंगे, perpendicular bisector की डेफिनेशन देखेंगे। perpendicular बाई, ठीक है बच्चों, तो perpendicular bisector क्या होता है हम उसकी डेफिनेशन देखेंगे। तो perpendicular bisector क्या होता है, it is a locus, it is a locus of a point which is, it is locus of a point, locus of point which is equidistant to given। ठीक है बच्चों, अब देखो टू गिवन पॉइंट्स ये क्या है, तो सबसे पहले ये हमारे दो गिवन पॉइंट हो गए बी और ए। ठीक है बच्चों, अब इन दोनों पॉइंट से क्या होगा कि इन दोनों को मिलाने वाली जो लाइन हो गई ए बी, तो यहाँ हमने हमने perpendicular bisector ड्रॉ किया है, तो यहाँ पे इस perpendicular bisector के ऊपर कोई भी पॉइंट हो, ठीक है बच्चों, जैसे मान लेते हैं कि ये सी पॉइंट है, तो बी सी की लेंथ और सी ए की लेंथ हमारी क्या होगी, इक्वल होगी। ठीक है बच्चों, तो ये क्या हो गया कि ये line segment ए बी का जो perpendicular bisector है, इस perpendicular bisector पर जो भी पॉइंट होगा वो बी पॉइंट से और ए पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पर होगा। तो सी पॉइंट इक्वल डिस्टेंस पे, यहाँ पे अगर हम डी पॉइंट ले लेते हैं तो यहाँ से इस डी पॉइंट की जो लेंथ होगी तो B D is equals to A D होगा। यहाँ पे अगर हम ई पॉइंट ले लेते हैं, सो इस ई पॉइंट की डिस्टेंस जो होगी बी पॉइंट से और इस ए पॉइंट से, वो भी हमारी क्या होगी, इक्वल होगी। ठीक है बच्चों, B E is equals to A E. So यहाँ पे क्या आ जाएगा इस क्वेश्चन के अंदर, इक्विडिस्टेंट, इक्विडिस्टेंट। ठीक है बच्चों, so equidistant from the two points, तो यहाँ पे इन दोनों पॉइंट से क्या होगा, equidistant. So equidistant is the correct answer of this question. I hope you understood it well. Best of luck, thank you.